Welcome to Thought Diffusion channel again. मैं इस वीडियो को हिंदी में बनाने वाला हूँ क्योंकि ये वॉच ज़्यादा इंडिया में चलती है और इंडिया में अभी तक लॉन्च नहीं हुई है। इंडिया में जो लॉन्च हुआ है Redmi Watch 3 active है, शायद 4 लॉन्च हुआ रहेगा और मेरे हिसाब से अभी तक ये लॉन्च हुआ नहीं है। तो मैंने अभी भी यूके में ये Redmi Watch 4 new watch version new watch मंगाया है। इसके क्विकली स्पेसिफिकेशन अगर देखेंगे तो उसमें हम लोगों को आइडिया आ जाएगी कि इसमें ultra large AMOLED display, so Redmi Watch 3 है उससे थोड़ा डिस्प्ले बड़ा है। Then इसमें एल्यूमिनियम अलॉय फ्रेम है, सो बेसिकली ये लाइट वेट वॉच रहेगा। And then longer battery life, so longer battery life है, इसमें ब्लूटूथ कॉलिंग है and then advance health features है। सो, अगर इसमें लॉन्गर बैटरी लाइफ है तो डेफिनेटली इसका capacity 470 milli ampere battery है और शायद पुराने वॉच में 280 मिली एम्पियर के लगभग हो सकता है। सो 14 डेज़ के करीब बैटरी बैकअप देगा, ये 20 डेज़ के करीब बैटरी बैकअप देगा। सो चलो let's do unboxing of this new watch. Full packing आई है भाई साहब। चलो रैपर को फेंक देते हैं। अभी मुझे देखना पड़ेगा कि इसका ओपनिंग सीधा सीधा है। ये खोल दिया भाई। ये देखो ब्रांड न्यू वॉच, पूरा प्लास्टिक कवर है, उसके ऊपर एल्यूमिनियम मेटल फ्रेम है। तो अभी हम इसका अनबॉक्सिंग करेंगे, इस वॉच को पूरा निकालेंगे और उसके पहले हम देख लेते हैं वॉच है इस बॉक्स में। Then उसके बाद ये तो खाली डब्बा है, इसमें चार्जर हो सकता है। ओके, बॉक्स जैसा दिखता है बट इसमें चार्जर है, इस टाइप का चार्जर है, शायद मैग्नेटिक है। हम चार्जर को साइड में रख लेते हैं, बॉक्स को वापस लगा देते हैं। एंड then इसमें यूज़र मैनुअल है, जिसकी लगभग आजकल के युवा और आजकल के लोग इतने होशियार है कि बस वो देख के इधर उधर देख के वॉच को सेट कर लेते, तो शायद इस मैनुअल की ज़रूरत ना पड़े। और इस बॉक्स को हम दोबारा जैसे थे वैसे रख दिया। एंड now अभी हम वॉच को चेक करेंगे। तो इसका प्लास्टिक हम पहले निकालेंगे। इस सो यहाँ से हम प्लास्टिक पूरा निकाल दिया। ओह, अभी तो काफ़ी अच्छा लग रहा है वॉच। वाह, देखो इसका कलर, मेटेलिक कलर, फिनिशिंग पूरा एप्पल वॉच जैसा लग रहा है। पूरा एप्पल वॉच के साथ कंपेयर नहीं कर सकते बट लगभग लगभग मैच कर दिया है। क्या एप्पल वॉच के साथ कंपेयर करेंगे, बट इतने कम पैसों में इतने फीचर दे रहा है तो ये भी बहुत बड़ी बात है।
चलो ये भी निकल गया, अभी लास्ट प्लास्टिक बचा है। चलो ये पूरा प्लास्टिक निकाल के फेंक दिया साइड में। अब देखो भाई साहब वॉच देखो, स्ट्रैप निकाल लेते हैं। वाह, वेरी स्ट्रांग है। ओके, तो ये है अपनी Redmi Watch 4 एंड अभी चलो इसे स्टार्ट करके देखते हैं। शायद यही बटन पावर ऑन हो सकता है, और अगर इसमें बैटरी है तो गुड, नहीं तो मुझे चार्जिंग को लगाना पड़ेगा। अभी तक तो स्टार्ट हुई नहीं। ओह, स्टार्ट हो गई। इसमें नया ओ एस है, मी ओ एस नहीं है, अभी इसमें हाइपर ओ एस इन्होंने न्यू डेवलप किया है। लेट्स से इंग्लिश सेटअप कर देते हैं। Download the Mi fitness app on your phone. तो मैंने पहले ही डाउनलोड करके रखा है मेरे फ़ोन में। तो इसके लिए मी फिटनेस, ये जो रेड कलर का आइकन और मी फिटनेस है, health and fitness app download कर लो। मैंने आईफोन में किया है, आप एंड्रॉयड में भी कर सकते हो। क्लिक किया, देन एनरोल कर दो इसके यूज़र प्रोग्राम को, agree and then region choose कर लो। आप लोग इंडिया चूज़ करेंगे और जहाँ से ख़रीदा है वहाँ चूज़ करेंगे। मैंने अगर यूनाइटेड किंगडम में ख़रीदा है तो I will choose region United Kingdom. So उसके उसके अपने अपने रीजन्स के बेनिफिट्स होते हैं, we have to configure like that. Then next कर दो, ये हो गया पूरा status, sleep status, heart rate status, step status, calories and अभी तो हमको डिवाइस एक्टिव करना है, कॉन्फ़िगर करना है। तो मुझे लगता है तो कॉन्फ़िगरेशन मैंने चेक नहीं किया, बट ऐसा ही कुछ होगा, देखते हैं। यहाँ पे तुम्हारा बारकोड आ गया, यहाँ पे हम डिवाइस ऐड करेंगे, ऐड टू डिवाइस। तो ये एक दिक्कत वाली बात हो गई है। यहाँ पे मैं थोड़ा वीडियो पॉज करूँगा, अपना लॉगिन से लॉगिन कर लूँगा एंड देन दोबारा तुमको आ, ये वीडियो स्किप करूँगा थोड़ी देर के लिए, मैं लॉगिन कर लूँगा and then we will play this. मैंने अभी अभी एप्लीकेशन डाला है, ऐड वॉच किया है और वॉच ने ऑटोमेटिकली नज़दीक का कुछ नज़दीक का डिवाइस ढूंढ लिया है। शायद उसने बार कोड लेना चाहिए बट नहीं लिया। यहाँ पे स्कैन कोड दिखा रहा है। चलो वॉच दोबारा स्टार्ट करते हैं। ओके, सो हम लोग ये ब्लूटूथ से भी स्कैन कर लेता है। ओके एंड चलो हम लोग बार कोड से स्कैन करते हैं। यहाँ पे बार कोड है, स्कैन कोड। सो ये ऐसे इस तरीके से स्कैन कर लो, और ये तो स्कैन नहीं हो पा रहा है, देखते हैं शायद वॉच को और लंबा नीचे रखना पड़ेगा। स्कैन हो चुका है एंड देन ये बोल रहा है कि Xiaomi watch सेटिंग में जाके माई डिवाइस को कनेक्ट कर लो, choose the Redmi watch 3 in the setting and Bluetooth. तो हमें उस तरीके से आईफोन के सेटिंग में जाके ब्लूटूथ में जाके और इसमें से ये watch number four, Redmi watch four को क्लिक कर लो। ये पेयर हो गया, पेयर हो गया। बड़ा आसान है, मतलब इधर उधर करके हो ही जाएगा कुछ ना कुछ। अभी तुम एंड्रॉयड में कॉन्फ़िगर करोगे, एंड्रॉयड का ऑप्शंस कुछ थोड़े से डिफर करेंगे, बट लगभग दोनों सेम रहेंगे। शायद ये वॉच होगा download Mi fitness on your, ये दोबारा क्यों दिखा रहा अभी तो हो गया है। चलो देखते हैं कुछ देर तक। नॉट, ये कनेक्ट हो गया, कनेक्टेड दिखा रहा है। अभी हम लोग मी फिटनेस वॉच में जाएंगे, शायद ये वाला वॉच रहेगा। पेयर हो गया, पता नहीं दो दो बार ऐसा क्यों पूछा, बट हो गया। As long as only one update कर लेते हैं। ये स्टार्ट पेयर अपडेट वॉच का डाउनलोड कर लेते हैं। ये फर्मवेयर आ गया है रिसेंटली, ये भी अपडेट कर लेते हैं। थोड़ा चार्जिंग को लगा देते हैं हम लोग, पता नहीं बैटरी कितना है, but it is better to have full charge. ये चार्जिंग का भी आपको देखने मिल जाएगा। यूएसबी यहाँ पे दो डॉट है, शायद ईजीली ईजीली कनेक्ट हो जाता है, ईजीली। जैसे इसे रख दो, आ, इसका मैग्नेट बड़ा पावरफुल है। वन मिनट, ओ, उल्टा नहीं चलता है। जैसे ये, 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 ये साइड से मैं लेता हूँ तो ये पुश कर रहा है, मतलब मैग्नेट पुश कर रहा है, तो इस साइड से आ गया है। Very nice, something different. Watch तो काफ़ी फुल चार्ज था, कोई ज़रूरत नहीं थी, बट इट्स फाइन। सो ये अपग्रेडेशन मैं चलने देता हूँ। I will skip this video firmware upgradation and then will show you everything again. Hundred percent firmware upgrade हो गया है and device connected, ID verified, done. Oh, the face wash user guide दिया है। इस बटन से आप क्या क्या कर सकते हो, जैसे top button, it is still updating, next, then इस तरीके से तुम वॉलपेपर और the screen you can move from right to left और left to right, both way I guess. And then from the top to bottom you can check the notification and setting. From the bottom to top it will show settings. हम तो ये सारा चेक करेंगे वॉच में, बट ये वॉच अभी अपडेट हो रहा है, उसके पहले यूज़र गाइड दे रहा है phone and battery and then done. Okay, चलो ये डन हो गया। नाउ गोल वगैरह ये तो मैं अभी क्रिएट नहीं करूँगा, ये अपने आप आप खुद के कस्टमाइजेशन कर सकते हो अपने अपने वॉच के अकॉर्डिंग। इसमें सेटिंग्स सारे लगभग दे दिए हैं, heart rate, sleep, blood oxygen, spray, standing, stats and validate score setting, बहुत तरीके से। वेदर अलार्म है, सिंक्रोनाइजेशन इवेंट हम कर लेंगे, it's better to have it. And then firmware upgrade अभी तक हो चुका है। पिन नंबर डाल सकते हो तो डाल सकते हो, इमरजेंसी एसओएस सेट कर सकते हो।
इनकमिंग कॉल नोटिफिकेशंस नोटिफिकेशंस में अभी तो वॉच कनेक्ट योर डिवाइस तो हम थोड़ा रुकते हैं, ये पूरा अपडेट हो, हो जाने दो and then I will explain little bit more ये अपडेट हो गया है अपडेट रिमाइंडर एंड देखो भाई वॉच पूरी तरह से सेट हो चुकी है कॉन्फ़िगर हो चुकी है। इसका थोड़ा सा एक चीज़ बता देता हूँ मैं, एक क्वालिटी वॉच लग रहा है। इसमें ये जो स्ट्रैप मूव हो रहा है ऊपर नीचे, ये बाहर नहीं निकलेगा, इतना प्रोटेक्शन दिया है। एंड दूसरा जो एक स्ट्रैप के ऊपर जो प्रोटेक्शन काइंड ऑफ़ थिंग है, जो होल्ड करती है स्ट्रैप को, ये देखो इसको अटैच्ड है तो कभी निकलेगा ही नहीं तो कोई गुम होने का सवाल ही नहीं पैदा होता है। और ये वॉच का क्वालिटी लगभग you know काफ़ी स्टैंडर्ड है, मुझे कोई चीप नहीं लगा। अभी इस स्ट्रैप को अगर आप बदलना चाहते हैं इन फ्यूचर तो यहाँ पे टू बटन्स दिए दिस एंड this तो इसको अगर दबाते हैं तो देखते हैं तो सीधा स्ट्रैप निकल आता है लाइक this इसको लगाने के लिए सीधा सिर्फ़ स्ट्रैप को दबा दीजिए and done done okay so ये फेस फेस वॉश है, ये है वॉच के फेसेस डिफरेंट डिफरेंट टॉप से नोटिफिकेशन अभी कोई नोटिफिकेशन है बॉटम से पूरे कॉन्फ़िगरेशन से, जैसे एंड्रॉयड फ़ोन में आते हैं। एंड इस, इसको दबाने के बाद मेन्यू आ जाता है मेन्यू अप एंड डाउन ले सकते हैं। और जब मैं अप एंड डाउन मेन्यू कर रहा हूँ तो वाइब्रेशन फील हो रहा है हैप्टिक फीडबैक फील हो रहा है मुझे। दैट्स रियली नाइस ओके इसको अगर हम करते हैं तो टुक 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 करके ऐसा वाइब्रेट हो रहा है मोबाइल सो दैट्स नाइस ये अच्छा यूज़र एक्सपीरियंस हो सकता है। तो ये आइकॉन थोड़े थोड़े सिमिलर टाइप के लग रहे हैं। उन्होंने एप्पल जैसा बनाने का ट्राई किया। सेटिंग है टच स्क्रीन काफ़ी फास्ट चल रहा है। डिस्प्ले में गए डिस्प्ले काफ़ी फास्ट डिस्प्ले सेटिंग्स है। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मैं ऑन रखूँगा क्योंकि मुझे हमेशा क्या हो गया भाई? ब्राइटनेस कम हो गया। Okay always on display always on display तो हमें हमेशा चालू रखना है। स्मार्ट ओके और स्मार्ट स्केड्यूल स्टार्ट तो एक ही एक ही रखते हुए फ़िलहाल। तो इस वॉच का डिस्प्ले कभी भी बंद नहीं होने वाला अभी। वॉच फेसेस बहुत सारे watch faces different different type के। वाह ये तो मुझे बहुत बढ़िया लगा। देख लो एप्पल में भी है नहीं अभी। वाह अच्छा वो सेट हो गया। ओके तुम जिस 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 भी फेस वॉश वॉच में वो सेट हो जाता है। इसको दबा के रखने के बाद भी ये देखो डिफरेंट डिफरेंट तो मैंने आर्टिकल में पढ़ा था more than two hundreds watch faces है इसमें, और वो हम लोग फ़ोन से डाउनलोड कर सकते हैं।
तो इसमें बहुत सारे सेटिंग्स दिए हैं, आप अपने तरीके से अपनी वॉच को अपने हिसाब से सेट कर लीजिए, अपना वेट, अपनी हाइट, कितना आपका डेली वॉकिंग स्टेप्स कितने तुम सेट कर सकते हो, sleeping style and all, everything will be track here. तो ये था detailing and unboxing of the Redmi Watch 4। और मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया हुआ, आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया है। एंड ये देखो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वर्क हो रहा है। एंड इसी तरह मैं वीडियो आपको बनाते रहूँगा एंड नए नए डिवाइसेस, नए नए इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें आती रहेंगी मार्केट में, तो मैं ख़रीदूँगा, आपके लिए वीडियो बनाऊँगा और जानकारी देते रहूँगा। आप बने रहे मेरे चैनल पे और सब्सक्राइब करना भूलिए मत। Subscribe to my channel and then like करना भूलिए मत। आ, मेरी छोटी सी मेहनत होती है, आप अपना छोटा सा टाइम दीजिए और सब्सक्राइब कर दिए, सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को एंड लाइक कर दीजिए। Thank you very much.